अस्सलाम वालेकुम। आज हम बनाएंगे गुलबर्गे की फ़ेमस तहारी। तो चलिए अब हम बनाना शुरू करेंगे। गोश्त लेंगे हम 500 ग्राम। तो इसको हमने प्रेशर कुकर में ऐड करके रख लिया है। अब ये है दो मीडियम साइज़ की प्याज, चार हरी मिर्च और थोड़ा सा कोतमीर और पुदीना। टमाटर ऐड कर लेंगे 750 ग्राम। कटे हुए टमाटर ऐड करेंगे। अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड करेंगे दो tablespoon. दो टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, आधा टीस्पून हल्दी पाउडर, नमक एक टीस्पून, garam masala powder एक टीस्पून, थोड़ा सा cooking oil ऐड करेंगे हम। और ये है दही 250 ग्राम। आधी गिलास पानी ऐड करेंगे। अच्छे से मिला लेंगे। और अच्छे से मिला लेने के बाद में अब हम इसको पकने के लिए रख देंगे। तो सबसे पहले प्रेशर कुकर का ढक्कन लगाएंगे और इसको प्रेशर कुक होने के लिए रख देंगे छः से सात सीटी होने तक। और जब छः से सात सीटी हो जाएंगे हम प्रेशर कुकर का ढक्कन निकाल लेंगे। फिर से हम फ्लेम ऑन करके पाँच मिनट के लिए भून लेंगे। तो ये देखिए अब ये पका हुआ मटन बिल्कुल रेडी है। पाँच मिनट तक इसको हमने भून लिया था। अब फ्लेम ऑफ कर लेंगे। अब ये पका हुआ मटन रेडी हो जाने के बाद में अब हम तहारी बनाना शुरू करेंगे। तो सबसे पहले अब हम ये बघार लेंगे। बघार के लिए लेंगे हम दो मीडियम साइज़ की बारीक कटी हुई प्याज और इसमें ऐड करेंगे साबुत गरम मसाला, चार से पाँच इलायची, दो लौंग, एक टीस्पून shazeera और दालचीनी के चार टुकड़े, एक तेज़पत्ता ऐड कर लेंगे। अब ये हम प्याज को तल लेंगे। प्याज का कलर चेंज हो जाना जब तक हम इसको तल लेंगे।
तो ये देखिए प्याज का जो कलर है अब चेंज हो गया। जैसे ही प्याज का कलर चेंज होगा हम इसमें ऐड करेंगे अदरक लहसुन का पेस्ट दो tablespoon, बारीक कटा हुआ कोतमीर पुदीना और चार हरी मिर्ची ऐड करेंगे कटी हुई। अब हम इसको तलेंगे दो से तीन मिनट के लिए। अदरक लहसुन का पेस्ट और हरा मसाला ऐड करने के बाद में इसको दो से तीन मिनट के लिए तलना है। दो से तीन मिनट हो जाने के बाद में अब हम इसमें ऐड करेंगे आधा टीस्पून हल्दी पाउडर, दो टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, एक टीस्पून नमक। अच्छे से मिला लेंगे। अब हम इसमें पका हुआ गोश्त ऐड कर लेंगे। पाँच मिनट के लिए भून लेंगे। अब पाँच मिनट तक इसको अच्छे से भून लेने के बाद में अब हम इसमें पानी ऐड कर लेंगे। डेढ़ लीटर पानी लेंगे। तो ये बनाएंगे हम एक किलो चावल की, तो इसके लिए डेढ़ लीटर पानी काफ़ी हो जाएगा। तो ये देखिए पानी इसमें हमने ऐड कर लिया है। अब हम इसको उबलने के लिए रख देंगे, अधन को पका लेंगे। चावल लेंगे हम एक किलो, ये है sona masoori rice. तो इसको अच्छे से धो लेना है और दस से पंद्रह मिनट के लिए भीगने के लिए रख लेंगे। यानी कि जब भी चावल बनाना हो हम इसको पंद्रह मिनट पहले ही धोकर रख लेंगे, यानी कि भिगा कर रख लेंगे इसको। तो ये देखिए अधन में उबाल आ गया अब ये। तो अब हम इसमें भीगे हुए चावल ऐड कर लेंगे। चावल ऐड करने के बाद में अब हम इसको पकाएंगे मीडियम हीट पे और अच्छे से मिला लेंगे। तो पकने के दौरान हम बीच-बीच में चम्मच से हिलाते भी जाएंगे तो चावल जो है अच्छे से पकते। अब हम इसमें टेस्ट करके नमक ऐड करेंगे। तो नमक आप लोग अपने टेस्ट के हिसाब से ऐड कर ले सकते, क्योंकि चावल ऐड करने के बाद में इसमें अगर ज़रूरत पड़ी तो नमक ऐड करना, नहीं तो मर्ज़ी की बात है। अब हम इसमें ऐड करेंगे छोटी मेथी की भाजी, एक कट्टा लेंगे तो इसको अच्छे से साफ़ धोकर इसमें ऐड कर लेंगे। अगर ये ऐड नहीं करना चाह रहे हैं तो इसके बदले में हम कसूरी मेथी भी ऐड कर सकते हैं। एक टीस्पून धनिया पाउडर ऐड कर लेंगे। एक नींबू का निकाला हुआ रस ऐड करेंगे। अब अच्छे से चावलों को इस तरह से बराबर करते जाएंगे, यानी कि इसमें अच्छे से हिलाते जाएंगे। तो ये देखिए चावलों में का जो पानी था वो लगभग पूरा सूख गया, बिल्कुल थोड़ा बहुत पानी बाकी रह गया, जैसे कि मैं आपको वीडियो में दिखा रही हूँ। तो अब हम इसको दम पे रख देंगे। तो दम पे रखने से पहले अब हम इसके ऊपर से थोड़ा सा सैफ़रान फूड कलर ऐड करेंगे। तो चावलों को इस तरह से अच्छे से बराबर कर लेंगे। आधा कप पानी लेंगे और आधा टीस्पून सैफ़रान फूड कलर लेके इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इस तरह से चावलों के ऊपर से डाल देंगे हम। अब हम इसको दम पे पकने के लिए रख देंगे 20 से 25 मिनट के लिए ढक्कन से कवर करके। तो पानी अच्छे से सूख जाएगा और चावल भी अच्छे से पक जाएंगे। और 20 से 25 मिनट जब हो जाएंगे हम फ्लेम ऑफ कर लेंगे। तो ये देखिए अब ये जो तहारी है अच्छे से दम हो गई, इसमें का पूरा पानी सूख गया और चावल भी अच्छे से पक गए। अब ये तहारी बिल्कुल रेडी है सर्व करने के लिए। तो आप लोग इसको सर्व कर सकते हैं दही की चटनी के साथ में। तो ये देखिए हम इसको इस तरह से डिश आउट कर लेंगे। आप लोग भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करके देखिए और अगर ये रेसिपी अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। Thanks for watching. अल्लाह हाफिज़।